जैसा कि आपको ज्ञात होगा, उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती का मामला कोर्ट में जा चुका है। वहां से क्या कुछ नया अपडेट है इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। KGVB शिक्षकों की भर्ती के संदर्भ में विज्ञापन कई जिलों में जारी किए गए हैं, जिसे आपको जानना और समझना बेहद जरूरी है। यूपी टेट में डबल आरक्षण का मामला, जो कि सीधे शिक्षक भर्ती से जुड़ा हुआ मामला है, अब फिर से कोर्ट में जाने जा रहा है। इसके अलावा सीजीएल में एक बड़ी भर्ती की बात करेंगे और डीएलएड के रिजल्ट के बारे में डिटेल में बात करेंगे, अंत तक जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। स्क्रीन पर आप एक आर्टिकल देख पा रहे होंगे, सवा लाख पद खाली, नई भर्ती को कोर्ट पहुंचे। यहां पर पिछली जो सुनवाई थी वो 21 मार्च को इस मामले में सुनवाई हुई थी और तीन हफ्ते का समय दिया गया है, जिसमें लगभग पंद्रह दिन बीत चुके हैं और एक हफ्ते का समय बचा है, जिसमें रिस्पोंडेंट जो भी हैं, प्रदेश सरकार और जो भी आ, बेसिक शिक्षा निदेशालय, उनको अपना आंसर काउंटर फाइल करना है। एक हफ्ते का और समय केवल उनके पास बचा है और एक हफ्ते के बाद जब वो अपना आंसर काउंटर फाइल कर देंगे, उसके बाद से जो पिटिशनर्स हैं उनको रिज्वाइंडर सबमिट करने के लिए एक हफ्ते का अतिरिक्त समय दिया गया है। यानी कि इस केस की जो अगली सुनवाई है वो दो मई दो हज़ार तेईस को होना प्रस्तावित है। चलिए अब बात करते हैं KGVB VACANCY के बारे में। इसका फुल फॉर्म होता है कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय। यहां पर आप देख सकते हैं कई जिलों में इसमें जो रिक्त पद हैं उसके संबंध में ये KGVP संविदा आधारित भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है। मैं बिल्कुल क्लियर कर दूं कि ये संविदा पर भर्ती होती है, ठीक है, और इसमें महिला अभ्यर्थी आवेदन करने के लिए पात्र होते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं सैलरी बहुत अच्छी है। अंग्रेजी शिक्षिका की बात करें तो बाईस हज़ार, विज्ञान शिक्षिका बाईस हज़ार, कंप्यूटर शिक्षिका नौ हज़ार आठ सौ, इस प्रकार से आपको मासिक वेतन दिया जाएगा। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे ये गाजियाबाद का नोटिस है, ठीक है। और कैसे आपको आवेदन करना है तो इसके लिए आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। संविदा व अनुबंध के आधार पर कार्य करने के इच्छुक महिला अभ्यर्थियों से आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं, जो केवल पंजीकृत डाक से अधोहस्ताक्षरित के कार्यालय द्वारा जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी, यहाँ पर एड्रेस दिया गया है, में दिनांक सोलह चार दो हज़ार तेईस की शाम पाँच बजे तक प्राप्त किए जाएंगे। निर्धारित तिथि के पश्चात कोई भी आवेदन पत्र स्वीकार नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं विज्ञापन की शैक्षणिक योग्यता, आवेदन पत्र प्रारूप व समस्त शर्तें वेबसाइट W W W dot Ghaziabad dot N I C dot in व W W W dot B S A dot Ghaziabad dot in पर उपलब्ध है। तो यहाँ पर आप जरूर जाइएगा, जहाँ पर आपको जो बेसिक क्राइटेरिया है वो ऑफिशियल वेबसाइट से मिल जाएगा और उसके बाद से जाकर के आप किस प्रकार से आवेदन करेंगे वो सब कुछ डिटेल वहां पर दिया गया है। तो ये गाजियाबाद का हो गया। इसी प्रकार से सोनभद्र जिले में भी आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर भी देख सकते हैं सैलरी बाईस हज़ार बाईस हज़ार सभी टीचर्स के लिए, हिंदी के लिए, अंग्रेजी के लिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं।
तो ये सोनभद्र जिले का है और इसी प्रकार से इनके लिए जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर भी जाकर के आप सब कुछ देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा अमेठी जिले में भी विज्ञापन जारी किया गया है, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पर न्यूनतम जो एज है वो 25 वर्ष है और अधिकतम 45 वर्ष है, ठीक है। ये अमेठी की बात मैं बता रहा हूँ, प्रत्येक जगह का क्राइटेरिया जो है वो अलग-अलग हो सकता है। बाईस हज़ार प्रति माह यहाँ पर सैलरी रखी गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो आगे मेंशन किया गया है, या फिर आप इनकी official website Amethi dot N I C dot in पर जा करके प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा मुरादाबाद में भी यहाँ पर प्रेस विज्ञप्ति जारी की गई है, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। यहाँ पर भी विज्ञान के लिए, गणित के लिए, हिंदी के लिए, संस्कृत के लिए, सभी के लिए वैकेंसी निकाली गई है। बाईस हज़ार यहाँ पर भी सैलरी है और इसके लिए भी आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के चीज़ें पता कर सकते हैं, ठीक है। मुरादाबाद, या फिर अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट नहीं मिल रही है तो आप जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कार्यालय जो होता है प्रत्येक जिले में, ये प्रत्येक जिले की वैकेंसी है, सभी जिले में लगभग वैकेंसी आई हुई है, तो आप जा करके अपने बीएसए कार्यालय पर पता कर सकते हैं, वहां से सब कुछ डिटेल आपको दे दिया जाएगा, क्योंकि ये शासन के आदेश के आधार पर भर्ती प्रक्रिया चलाई जा रही है। शासन ने आदेश दिया था प्रत्येक जिले में केजीबीवी यानी कि कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में शिक्षकों के पद भरने के संदर्भ में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बाईस हज़ार रुपया आपको मानदेय के रूप में प्रति माह दिया जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, जो उनहत्तर हजार सहायक अध्यापकों की भर्ती है उसमें कई मामले जो कि आने वाली शिक्षकों की भर्ती को डायरेक्टली प्रभावित करने वाले हैं, उसी में से एक मामला डबल आरक्षण का मामला है। चौथी लिस्ट जो अभी माननीय सिंगल बेंच के द्वारा कैंसिल की गई है, यानी अड़सठ सौ की लिस्ट जो कैंसिल की गई है, उसमें एक महत्वपूर्ण प्रावधान था कि ऐसे अभ्यर्थी जो यूपी टेट या फिर सी टेट मतलब कि शिक्षक पात्रता परीक्षा में एक बार ओबीसी एससी एसटी के आरक्षण का लाभ लेते हुए बयासी नंबर पर शिक्षक भर्ती में पात्र होते हैं, फिर शिक्षक भर्ती में वो साठ प्रतिशत यानी कि नब्बे नंबर पर क्वालिफाई हो जाते हैं, जबकि अनरिजर्व कैटेगरी के लिए संतानवे नंबर यानी कि पैंसठ प्रतिशत पर क्वालिफाई माना जाता है। तो इसको डबल आरक्षण माना जाए या नहीं, हालांकि सिंगल बेंच ने उसको डबल आरक्षण नहीं माना है। अब इसी फैसले को आगे अभ्यर्थी चुनौती देने की तैयारी में है। कहने का मतलब कि एक बार जो यूपी टेट में आरक्षण का लाभ ले चुका है उसको शिक्षक भर्ती में आरक्षण का लाभ नहीं देना चाहिए, ये मांग है पिटिशनर्स की। तो निश्चित तौर पर आने वाली शिक्षक भर्ती में अगर इस प्रकार का कुछ फैसला आता है तो निश्चित तौर पर आने वाली भर्तियों में ये पूरा खेल बदल जाएगा। अगर एक बार यूपी टेट में आपने आरक्षण का लाभ ले लिया तो भविष्य में मिलेगा या नहीं, ये निश्चित तौर पर माननीय कोर्ट तय कर सकती है आने वाले कुछ समय में, जब ये मामला माननीय कोर्ट के दहलीज पर पहुंचेगा। इसका प्रभाव कैटेगरी वाले अभ्यर्थियों पर किस प्रकार से पड़ेगा, इसको एक बार समझ लीजिए।
देखिए, एक बार अगर आपने यूपी टेट या फिर सी टेट में आरक्षण का लाभ ले लिया, यानी कि बयासी नंबर पर आप क्वालिफाई हो गए, और अगर मान लीजिए माननीय कोर्ट डबल आरक्षण को कैंसिल कर देती है, कहने का मतलब कि यूपी टेट या फिर सी टेट में अगर आपने आरक्षण का लाभ ले लिया तो अगर शिक्षक भर्ती में नहीं देती है तो तब की कंडीशन में बता रहा हूँ, उस कंडीशन में होगा ये कि अगर आपने बयासी नंबर से लेकर के नवासी नंबर के बीच रहते हुए शिक्षक भर्ती में शामिल हुए हैं तो एक बार तो आरक्षण का लाभ ले लिया आपने, अब भविष्य में आपको मिल नहीं सकता, तो शिक्षक भर्ती में आपको नब्बे नहीं, आपके लिए क्वालिफाइंग मार्क्स संतानवे नंबर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। सीजीएल 2023 से पचहत्तर सौ पदों पर भर्ती, आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। यहां पर आप देख सकते हैं पूरा एसएससी देगा 6013 युवाओं को जॉब। तो अगर आप sdc cgl के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। डीएलएड रिजल्ट के बारे में बहुत सारे अभ्यर्थियों को कंफ्यूजन है कि रिजल्ट जारी हुआ है अथवा नहीं, क्योंकि कुछ कैंडिडेट्स का कल दोपहर के दो बजे लगभग रिजल्ट ओपन हुआ था और कुछ अभ्यर्थियों इसे कंफ्यूज हैं कि रिजल्ट जारी भी हुआ है अथवा नहीं जारी हुआ है। तो सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय की बातों पर विश्वास किया जाए तो अभी रिजल्ट जारी नहीं हुआ है। हालांकि लिंक उनके द्वारा दे दिया गया है लेकिन रिजल्ट जारी नहीं हुआ है। हालांकि कुछ अभ्यर्थियों का रिजल्ट ओपन भी हो चुका था कल दोपहर दो बजे। तो अभी लिंक एक तरीके से डाला तो गया है, लेकिन उस पर जब आप अपना रोल नंबर डालेंगे तो वो एरर दिखाएगा। तो अभी आप धैर्य रखिए, सब कुछ तैयारियां हो चुकी हैं। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय के अनुसार एक से दो दिन में आपके रिजल्ट की घोषणा हर हाल में हो जाएगी। रिजल्ट ओपन हुआ था एक आध बंदे का कल के डेट में भी, ठीक है, ये सही है, मैंने खुद देखा है एक आध बंदे का रिजल्ट ओपन हुआ है। तो आप धैर्य रखिए, जो भी चीज़ें चल रही हैं बैकएंड से वो सब कुछ क्लियर होने के बाद से आपका रिजल्ट ओपन होने लगेगा। पीएनपी की वेबसाइट पर हमेशा इस प्रकार का एरर रहता है, जब भी अगर आप अपना रिजल्ट ओपन करेंगे कंजेशन होने की वजह से ये सभी चीज़ें एरर आएंगी ही आएंगी। तो आपको धैर्य रखना है, रिजल्ट जारी हो जाएगा एक से दो दिन में हंड्रेड प्रतिशत। और आप सभी को आपके रिजल्ट के लिए बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।